हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। आज है सूजी से एकदम कुरकुरा और चटपटा सा नाश्ता, जो कि बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो ये इतना कुरकुरा है जिसे आप देखकर बनाना चाहो। तो इस कुरकुरे से नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर देखिए, किसी भी चीज़ से मेज़रमेंट कर लीजिए। यहाँ पर मैंने कटोरी से किया है मेज़रमेंट। एक कटोरी सूजी ली है तो उसका आधा हमने दही लेना है। यहाँ पर आधा कटोरी है जो दही लिया मैंने, और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और जितना दही लिया हमने उतना ही पानी लेना है। यहाँ पर आधा कटोरी है जो पानी लिया मैंने, और इन्हें अच्छे से मिक्स करके आधा घंटा के लिए इसको ढककर छोड़ देते हैं। सूजी और ये दही मिक्स किया है, ये सूजी है इससे अच्छे से फूल जाएगी। तो यहाँ पर मैंने आधा कटोरी पानी यूज किया है। तो ये बहुत ही जल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। बस इसे मिक्स करके आधा घंटा के लिए रख देते हैं। और आधा घंटे बाद देखिए सूजी है जो एकदम अच्छे से फूल गई है और ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया था और इसमें थोड़ा सा और पानी डाल लिया मैंने। इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे और इसमें अपनी पसंद की वेजिटेबल डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने टमाटर डाला, एक मीडियम साइज़ का प्याज, थोड़े से मटर बॉईल किए हुए, धनिया पत्ती और हरी मिर्ची। आप चाहे तो गाजर, बंद गोभी कुछ भी डाल सकते हैं, सब्जियाँ अपने पसंद से, शिमला मिर्च वगैरह। मैंने यहाँ पर सभी प्याज, टमाटर, धनिया, हरी मिर्ची ये सब डाल दिए हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मटर हैं जो ये भी डाल दिए मैंने। तो इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर कुछ मसाले डाले हैं मैंने। धनिया पाउडर डाला है आधा टीस्पून और नमक डाला है आधा टीस्पून स्वाद के अकॉर्डिंग, और मिर्च पाउडर ये भी आधा टीस्पून छोटा, हल्दी पाउडर बिल्कुल हल्की सी एक चुटकी, और धनी जीरा डाला है आधा टीस्पून, और देगी मिर्च डाली है कलर के लिए ये भी आधा टीस्पून, ताकि कलर अच्छा सा आ जाए इसमें। और इन मसालों को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए आप इस तरीके से इसका घोल रखना है, ना ही बिल्कुल पतला करना है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। तो इस तरीके से रखना है। इसमें थोड़ा सा ये गाढ़ा लग रहा था मुझे, इसमें मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है और अब इसे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
तो अब सीधा चलते हैं गैस की तरफ। इसमें एक और ज़रूरी चीज़ डालनी है। यहाँ पर देखिए मैं इसमें बेकिंग सोडा डाल रही हूँ, बिल्कुल हल्का सा एक चम्मच का चौथाई भाग, ताकि नाश्ता हमारा अच्छे से फूल जाए। और अब इसे दो पार्ट में बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है और अब उसमें थोड़ा सा तेल डाला है, एक टीस्पून। ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे हम इसके अंदर। और इसे तेल को अच्छे से कढ़ाई में फैला लेंगे। आप तवा भी ले सकते हैं। तो थोड़े से राई के दाने डाल दिए मैंने इसमें, आधा टीस्पून। और अब ये मिश्रण है जो इसके अंदर डाल देते हैं। आप इसमें करी पत्ता भी डाल सकते हैं अगर आपके पास फ्रेश हो तो, सूखे हुए नहीं डालने, फ्रेश हो तो डाल लीजिए। और गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखना है। और इस नाश्ते को पकने में पंद्रह से बीस मिनट लग जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने फैला दिया है इसको अच्छे से और ढक कर रख दिया है। और ये देखिए पंद्रह मिनट बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम है और इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से इसे किनारों से इस तरीके से उठा लेंगे और देख लेंगे कि अच्छे से पका है कि नहीं। तो ये एकदम अच्छे से पक गया है, आपको नज़र भी आ रहा होगा, ये साइड से गोल्डन ब्राउन कलर में आ गया है। अब इसको पलट लेंगे। यहाँ पर देखिए मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया और फिर से उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डालेंगे, एक टीस्पून। आप कोई भी तेल ले सकते हैं, यहाँ पर मैंने सरसों का तेल लिया है। और अब इसमें थोड़े से और राई के दाने डालेंगे और इस नाश्ते को पलट कर डाल देंगे। तो राई के दाने अच्छे से चटक गए हैं और अब इस नाश्ते को देखिए इस तरीके से पलट के डाल दिया मैंने। और ये देखिए ऊपर से इसका कितना अच्छा कलर आया है नाश्ते का और ये कितना कुरकुरा दिख रहा है देखने में ही, तो खाने में भी ये बहुत मस्त है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और ऊपर से साइड किनारों से मैंने आधा टीस्पून तेल थोड़ा सा और डाल दिया ताकि ये अच्छे से पक जाए। और यहाँ पर देखिए दूसरी साइड है जो कढ़ाई में मैंने इस साइड भी रखा है बनने के लिए, क्योंकि मुझे काम था इसलिए मैंने दो कढ़ाई में इसे बनने के लिए रख दिया है, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया इसे पंद्रह से बीस मिनट से भी ज़्यादा लग सकते हैं अगर आप कम फ्लेम पे पका रहे हैं तो। अगर फुल फ्लेम पे पकाएंगे तो आपका नाश्ता अंदर से कच्चा रह जाएगा और इतनी मेहनत करने का भी क्या फ़ायदा अगर कच्चा रह गया तो। इसलिए मैंने कम फ्लेम पर दोनों नाश्ता है जो ये अच्छे से पक गया है। छोटा सा वीडियो है, पसंद आता है लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए कैसा लगा वीडियो, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस क्रिस्पी नाश्ते को ज़रूर बनाइए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि ये नाश्ता आपको कैसा लगा। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।